हेलो फ्रेंड्स, क्या आप एक नए business की अपॉर्चुनिटी को सर्च कर रहे हैं या करियर की ऐसी अपॉर्चुनिटी को सर्च कर रहे हैं जिसमें आप बहुत लिमिटेड कैपिटल के साथ एक business शुरू कर सके? क्या आप ये जानना चाहते हैं कि कौन-कौन से ऐसे business हैं जहां बहुत लिमिटेड कैपिटल के साथ business को शुरू किया जा सकता है? क्या आप ऐसी कंपनीज के साथ business opportunities को भी सर्च कर रहे हैं जहां पर कंपनी अपने बैक एंड से आपको सपोर्ट एंड सर्विसेज प्रोवाइड करती है? तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कुछ ऐसे बिजनेसेस जहां पर कम कैपिटल के साथ भी हाईली profitable business शुरू किया जा सकता है। लेकिन इससे पहले मैं चाहूंगा कि आप इस video को लाइक जरूर करें, क्योंकि जो business opportunities मैं आपके लिए लेकर आया हूं बहुत ही वैल्यूएबल है। उम्मीद करता हूं आपने लाइक का बटन दबा दिया है। फ्रेंड्स, किसी भी business को शुरू करने से पहले आपको ये समझना होगा कि उस business में कौन से ऐसे फीचर्स होने चाहिए जिसकी वजह से आप कम कैपिटल में भी, कम समय में भी बहुत अधिक सफलता हासिल कर सकते हैं। नंबर वन, हमें इस तरह का business देखना चाहिए जहां पर लिमिटेड कैपिटल के साथ हमें कम वर्किंग कैपिटल की जरूरत पड़े। मतलब उस business को रोटेशन में लाने के लिए, रूटीन में चलाने के लिए आपके पास वर्किंग कैपिटल कम हो, तब भी वो business लॉन्ग रन तक सर्वाइव कर सके। दूसरी बात आपको ध्यान रखनी है कि जिस कंपनी, प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेटेड आप business करने जा रहे हैं कि वहां पर कितना स्टॉक आपको अगर प्रोडक्ट है या कंपनी है तो कितना मेंटेन करना पड़ता है। क्योंकि आपके पास कैपिटल लिमिटेड है, इसलिए आपको ऐसा business करना चाहिए जहां पर इन्वेंट्री कंट्रोल ना करना पड़े, मतलब मटेरियल स्टॉक में ना रखना पड़े। business में कौन से ऐसे पांच फैक्टर्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनको अच्छे से समझ लें और उसके बाद ये चयन करें कि कौन सा business आपको शुरू करना है। उस video का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप इस video को देख सकते हैं। तो लेते हैं आज का पहला business. ये business है Fitness Industry का। Fitness Industry में जहां बहुत ह्यूज कैपिटल के साथ बहुत सारे लोग जिम्नेजियम बना रहे हैं, लेटेस्ट इक्विपमेंट्स एंड मशीनरीज को इंस्टॉल करके एक बहुत बड़ी कैपिटल के साथ business शुरू कर रहे हैं, वहीं Fitness Industry में आप लिमिटेड कैपिटल के साथ फिटनेस सेंटर खोल सकते हैं, फिटनेस सेंटर डेवलप कर सकते हैं, जहां पर CrossFit exercise, power yoga and Zumba classes को ऑर्गेनाइज किया जाता है। और यहाँ पर चाहिए आपको एक प्रॉपर हॉल और थोड़ा सा इंटीरियर और साथ में एक म्यूजिक सिस्टम और थोड़े से Gym के इक्विपमेंट्स और बहुत सारे ट्रेनर्स आज मार्केट में अवेलेबल हैं जो आपके साथ मिलकर उस जिम्नेजियम को चलाने में बहुत आपकी हेल्प करेंगे और आवरली बेसिस पर भी वो चार्ज करने के लिए तैयार हो जाते हैं। इस तरह के फिटनेस सेंटर को स्टार्ट करने में एक लाख रुपए से लेकर पाँच लाख रुपए तक की इन्वेस्टमेंट आती है। ये डिपेंड करता है आप किस एरिया में उस business को शुरू कर रहे हैं, कितना इंटीरियर या कितना इन्वेस्टमेंट लेवल पे आप उसको शुरू कर रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग एरिया वाइज आप फी भी चार्ज करेंगे। और फी आज के टाइम पर फिटनेस सेंटर की हम बात करें तो one thousand rupee per month, two thousand rupee per month, five thousand, ten thousand, twenty thousand, twenty five thousand, ये डिपेंड करता है किस तरह के लोगों के लिए आपने वो फिटनेस सेंटर वहाँ डेवलप किया है और कितने इन्वेस्टमेंट के साथ आपने business को शुरू किया है। आप चाहें तो बहुत सारे छोटे-छोटे फिटनेस सेंटर्स हैं जिनकी आप फ्रेंचाइजी लेकर भी उनकी सपोर्ट एंड सर्विसेज के साथ आप वो business सेटअप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि स्मॉल कैपिटल के साथ स्टार्ट करने वाला business ये आपको समझ में आया होगा। आप इस स्मॉल कैपिटल के साथ इस business, इस इंडस्ट्री में एंटर कर सकते हैं और आप इस business को कर सकते हैं। नेक्स्ट जो करियर है वो टेक इंडस्ट्री का है। आज बहुत सारे इंडिविजुअल्स या बहुत सारे यूथ अपने आप को Social Media मार्केटर के रूप में डेवलप करके, इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन ग्रैब करके, इससे रिलेटेड कोर्सेज करके, या आज तो यूट्यूब पर भी इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस दिए हुए हैं। आपको चाहिए एक आपका लैपटॉप, एक इंटरनेट कनेक्शन और थोड़ी सी knowledge social media, internet marketing and digital marketing से रिलेटेड। उसके बाद आप छोटे-छोटे एस एम ईज़ को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, शॉपकीपर्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, रेस्टोरेंट्स को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या हर वो व्यक्ति जो अपने आप को एडवर्टाइज करवाना चाहता है इंटरनेट मार्केटिंग के ज़रिए, उनको आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप five thousand, ten thousand, fifteen thousand and twenty thousand rupee per month तक पर क्लाइंट चार्ज कर सकते हैं। और ऐसे यदि आपने दस क्लाइंट्स इकट्ठे कर लिए तो पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपए पर मंथ तक आप आसानी से कमा सकते हैं। ये business भी एक रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल है। अगर आपका सपोर्ट सिस्टम अच्छा है, आप अच्छे से अपने क्लाइंट के लिए एडवर्टाइज कर पा रहे हैं, तो वहाँ भी आपको रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल के अंतर्गत आपको रेगुलर पैसे मिलते रहते हैं। इस केस में आपको ऑफिस सेटअप भी नहीं चाहिए, ये काम आप घर से भी कर सकते हैं और एक अच्छा पैसा जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट जो business अपॉर्चुनिटी मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो क्रिएटिविटी बेस्ड business है। आज बहुत सारे लोग जो शहरों में रह रहे हैं वो हैंडीक्राफ्ट से रिलेटेड प्रोडक्ट्स खरीदना चाहते हैं, तो कुछ लोग ये टाई अप्स विलेजेस में करते हैं, गांव की लेडीज से वो टाई अप करते हैं और बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट हैंडमेड प्रोडक्ट्स वहाँ बनवाते हैं और उसके बाद में उनको एग्जीबिशंस के माध्यम से और Social Media पर एडवर्टाइज करके बहुत आसानी से सेल करते हैं। तो हैंडमेड जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी डिमांड इंडिया में बहुत ज़्यादा है और आप जब वो प्रोडक्ट डेवलप कराते हैं तो वहाँ आप लेबर को केवल लेबर कॉस्ट में भी वो चीज़ें बनवा सकते हैं। इसकी डिमांड ना केवल हमारे देश में बल्कि इंटरनेशनल ट्रेड में भी बहुत ज़्यादा है। इसीलिए आप हैंडीक्राफ्ट का, हैंडमेड प्रोडक्ट्स का business भी कर सकते हैं, जहां पर आपको ज़रूरत है थोड़ी सी टेक्नोलॉजी को समझने की और Social Media और इंटरनेट मार्केटिंग के ज़रिए अपने business को एडवर्टाइज़ करने की। इसके लिए भी आपको कोई बड़ा सेटअप नहीं चाहिए, कोई ऑफिस सेटअप नहीं चाहिए, क्योंकि एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करने के लिए आपके पास एक स्टॉल होना चाहिए और साथ ही साथ हैंडीक्राफ्ट बेस्ड मटेरियल होना चाहिए, जो आपको लेबर से, विलेजेस से, बहुत सारे लोग जो हैंडमेड चीज़ें बनाते हैं उनसे बहुत नॉमिनल कॉस्ट पर मिल सकता है। इससे रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस मैंने इस चैनल पे डाले हुए हैं। सेल्स एंड मार्केटिंग से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक को क्लिक कर सकते हैं, ताकि आप ये समझ पाएँ कि जो हैंडीक्राफ्ट आप दूर दराज के इलाकों से, गांव से, लेडीज़ से परचेज कर रहे हैं, उसको मार्केट में सेल कैसे करें। And the next business opportunity that is bulk buying. आज बहुत सारे लोग जो Bulk Buying के business को कर रहे हैं, उन्होंने एक बहुत अच्छा business ऑप्शन क्रिएट किया है। वो मार्केट में हमेशा रिसर्च करते रहते हैं कि क्योंकि आज आप जानते हैं कि अर्थव्यवस्था में इस समय मंदी का दौर है और मंदी के दौर में लोग व्यापार को सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं, चला नहीं पा रहे हैं। बहुत सारे शॉप्स, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स, बहुत सारे शोरूम्स, बहुत सारी आउटलेट्स तेज़ी से बंद हो रही हैं। तो इसी अपॉर्चुनिटी का बेनिफिट ये लोग उठाते हैं। ये क्या करते हैं कि जहां भी कोई शॉप बंद हो रही है उसका सारा का सारा मटेरियल Bulk Buying के माध्यम से खरीद लेते हैं। मतलब वन शॉट वो मटेरियल एक बिडिंग पर खरीद लेते हैं, ऑक्शन में खरीद लेते हैं या उसकी एक वैल्यूएशन करके खरीद लेते हैं। और उसके बाद वो लोग शॉप नहीं चलाते, वो लोग शोरूम नहीं बनाते, वो लोग एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करते हैं और उस सारे मटेरियल को एग्जीबिशंस के माध्यम से बेचते हैं। तो Bulk Buying का एक कॉन्सेप्ट आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। आपने देखा होगा इंटरनेशनल स्टोर्स भी बहुत तेज़ी से बंद हो रहे हैं और वो सारा का सारा मटेरियल वन शॉट में सेल करके मार्केट से एग्जिट हो जाते हैं और वो लोग एग्जीबिशंस में पार्टिसिपेट करके उस मटेरियल को रेगुलर बेचना शुरू कर देते हैं। और साथ ही साथ ऐसे लोग उस मटेरियल को सेल करने के लिए कहीं भी एक नॉमिनल कॉस्ट की शॉप या स्पेस लेते हैं और वहां पर मेगा सेल के नाम से उस सारे मटेरियल को सेल कर देते हैं। इस business में रेकरिंग ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस नहीं होते। जैसे ही आपने मटेरियल परचेज किया, एग्जीबिशंस के माध्यम से आपने सेल कर दिया या एक लिमिटेड टाइम के लिए आपने वो स्पेस लिया और वहां मटेरियल रखकर सेल के माध्यम से सारा मटेरियल सेल कर दिया। और वो लोग उन कपड़ों को रीवॉश करते हैं, ड्राई क्लीन करते हैं, रीपैकिंग करके मार्केट में एग्जीबिशंस के नाम पे, इंपोर्टेड कपड़ों के नाम पर दोबारा से बाजार में सेल कर देते हैं। और आपने देखा होगा बहुत सारे लोग इस तरह का मटेरियल परचेज करते हैं और फैक्ट्री आउटलेट या स्टॉक क्लियरेंस सेल करके भी उस पूरे मटेरियल को डायरेक्ट मार्केट में बेच देते हैं। तो आप भी Bulk Buying के business को कर सकते हैं और यहाँ पर भी आपकी recurring cost like rent, electricity, staff salary ये बहुत ज़्यादा नहीं आती। जिस समय आप मटेरियल परचेज करते हैं उसी समय उसको सेल करने के लिए सेल के माध्यम से या एग्जीबिशन के माध्यम से सारा मटेरियल बेच देते हैं। ये एक हाईली profitable business है। यहाँ पर profit मार्जिन 50%, 100%, 200% एंड अप टू 500% भी होता है। फ्रेंड, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले कुछ समय में सर्विस बेस्ड इंडस्ट्री बहुत तेज़ी से ग्रो हो रही है, जहां पर फैमिली बहुत नैनो होती है, हस्बैंड वाइफ दोनों वर्किंग होते हैं, जिसकी वजह से वो अपने हॉलीडे को यूटिलाइज करना चाहते हैं अपनी पर्सनल लाइफ के लिए। इसीलिए वो लोग अपने कपड़ों को रेगुलर बेसिस पर लॉन्ड्री में भेजते हैं। तो Laundry Service में Dry Cleaning आउटलेट एक बहुत अच्छे business की अपॉर्चुनिटी है जो 2 से लेकर 5 लाख में आप आसानी से शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इस इंडस्ट्री में एक सपोर्टिंग इंडस्ट्री हमेशा आपके साथ होती है। आपके आउटलेट पर तो केवल कपड़े पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटी होती है। बैक एंड में जो उसकी वॉशिंग, उसकी Dry Cleaning, उसकी क्लीनिंग, ये सारा का सारा काम बहुत सारी कंपनीज करती हैं जो आपको बैक एंड सपोर्ट देती हैं। तो आप एक Dry Cleaning की शॉप भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो रेशियो ऑफ profit आता है 50%, 60%, 70 एंड अप टू 80% प्रॉफिटेबिलिटी इस business में होती है। लिमिटेड पूंजी के साथ इस business को शुरू कर सकते हैं। इस business में आपके क्लाइंट तो आपको रेकरिंग रेवेन्यू देंगे, लेकिन आपको कोई स्टॉक मेंटेन नहीं करना, आपको किसी तरह से कैपिटल को रीइंट्रोड्यूस नहीं करना, केवल आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट होगी, आपके रेंट, आपकी इलेक्ट्रिसिटी अगर शॉप आपकी किराए पर है, और साथ ही साथ आपके स्टाफ की सैलरी, और रेगुलर आप business को कर सकते हैं। कंपनी की सपोर्ट एंड सर्विसेज बहुत ज़्यादा होती हैं। आज बहुत सारे ब्रांड्स इसमें अपनी फ्रेंचाइजी दे रहे हैं या आपके आउटलेट पर अपनी सपोर्ट एंड सर्विसेज के साथ आपके साथ टाई अप करके business कर रहे हैं। Caprido is one of the best brand जहां पर वो बहुत सारे छोटे-छोटे आउटलेट्स को या तो फ्रेंचाइजी मॉड्यूल के माध्यम से या already existing dry cleaning shop पर उनको सपोर्ट एंड सर्विसेज देकर उनके business को मजबूत बना रहे हैं। तो आप इस इंडस्ट्री में भी आ सकते हैं। ये भी एक बहुत अच्छे business की अपॉर्चुनिटी है जहां कम कैपिटल के साथ, लिमिटेड कैपिटल के साथ, रेकरिंग रेवेन्यू मॉडल पर काम करके और कॉस्ट इफेक्टिवनेस के साथ आप काम कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि लो इन्वेस्टमेंट बेस्ड ये business ideas आपको पसंद आए होंगे। लाइक का बटन जरूर दबाएं और ये वीडियोस अपने दोस्तों को जरूर दिखाएं ताकि वो भी अपने जीवन में लिमिटेड कैपिटल के साथ एक अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी को अडॉप्ट करके बहुत अधिक सफलता हासिल कर सकें। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।
ये है मेरा नया दोस्त जो मुझे लेटेस्ट ज्वेलरीज की शॉपिंग करवाता है। और मेरा ही नहीं, हम सबका नया दोस्त, माय आभूषण ऐप।
अब आपके विश्वसनीय जूलर आपके मोबाइल में प्योरिटी की surety with best prices and best offers. अभी डाउनलोड करें ऐप माय आभूषण।